सबसे पहले बात करेंगे लार्सन एंड टुब्रो यानी एल एंड टी के बारे में। आज के दिन स्टॉक में करीब आधा परसेंट तक की तेजी रही। इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट आए हैं। नंबर अगर देखें दोस्तों ओके ओके परफॉर्मेंस रहा है। एल एंड टी का आपको पता ही है, ज़्यादा ग्रोथ तो नहीं रहती है, लेकिन कंपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखाती है। पाँच परसेंट कंपनी का प्रॉफिट ग्रो हुआ है, तीन हज़ार तीन सौ पचानवे करोड़। जो भी मार्केट में अनुमान थे, जो भी एस्टिमेट थे, कंपनी ने उसको बीट किया है। तो हम लोग कह सकते हैं मार्केट के अनुमान के मुताबिक इस कंपनी के नंबर देखने को मिले हैं। तो कल के दिन इसके शेयरों के ऊपर कैसा इंपैक्ट पड़ेगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आजकल तो दोस्तों आप लोगों ने मार्केट को देख लिया है कि जिस कंपनी के नतीजे अच्छे आते हैं उसके शेयरों के ऊपर हमें रिएक्शन भी देखने को मिल जाता है, लेकिन जिसके नतीजे ख़राब होते हैं उसकी काफ़ी पिटाई भी देखने को मिल जाती है। तो एल एन टी को कल के दिन आप अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। दूसरा स्टॉक है बायोकॉन, दो परसेंट की गिरावट के साथ आज स्टॉक ये क्लोज हुआ। इस कंपनी के नंबर काफ़ी ख़राब देखने को मिले हैं। कंपनी का प्रॉफिट अगर देखें चौरासी परसेंट तक घटकर आया है। रेवेन्यू में हालांकि चार परसेंट तक की ग्रोथ देखने को मिली। तो कंपनी ने काफ़ी दबाव में नंबर को रिपोर्ट किया है। कंपनी का प्रॉफिट हमें घटकर देखने को मिला, चौरासी परसेंट तक की हमें इसमें गिरावट देखने को मिली। यहाँ पर भी देख सकते हैं सितंबर की ईपीएस में एक सौ तिरपन परसेंट तक की हमें डिक्लाइन देखने को मिला है। तो काफ़ी नाजुक नंबर बायोकॉन ने रिपोर्ट किए हैं। आज के स्टॉक में अगर देखा जाए जो आज का सबसे ज़्यादा चलने वाला स्टॉक है डाटा पैटर्न्स, अच्छी खासी तेज़ी इसमें रही, दस परसेंट तक की तेज़ी के साथ आज के दिन स्टॉक क्लोज हुआ। आपको पता है दोस्तों डिफेंस शेयरों में काफ़ी डिक्लाइन रहा पिछले पाँच दिन में, हालांकि इसने छः परसेंट की तेज़ी दिखाई। छः परसेंट की तेज़ी इसलिए दिखेगी क्योंकि आज ही इसमें तेज़ी रही है। छः महीने के अंदर स्टॉक अभी भी सत्रह परसेंट के लॉस में, हालांकि मैक्सिमम में इसने दो सौ तेईस परसेंट का रिटर्न दिया है। तीन हज़ार छः सौ पचपन रुपये का इसने हाई बनाया था। आज के दिन डिफेंस शेयरों में अच्छी खासी रिकवरी रही, तो डाटा पैटर्न्स के नतीजे थोड़ा बेहतर आ सकते हैं, इसके ऊपर नजर रख सकते हैं। पारस डिफेंस में पाँच परसेंट का अपर सर्किट रहा। इस कंपनी को दोस्तों बयालीस करोड़ रुपए का मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से एक ऑर्डर मिला था, इस वजह से पारस डिफेंस के शेयरों में आज तेजी रही, तो कल के दिन भी फोकस में रख सकते हैं। COCHIN SHIPYARD में पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा, हालांकि ये कंपनी एएसएम की लॉन्ग टर्म की स्टेज फोर में है, लेकिन डिफेंस शेयरों में अब हमें निचले लेवल से अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिल रही है। मझगांव डॉक में भी दो परसेंट की तेजी है। तो दोस्तों बीईएल के नतीजे आए काफ़ी शानदार है, तो उसके बाद से तो दोस्तों सरकारी कंपनियों के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस अब देखने को मिल रहा है। टाटा पावर के ऊपर नजर रखनी है, इसके भी नतीजे आए। इस कंपनी के नतीजे अगर कहें तो लॉन्ग टर्म पर्पज़ के हिसाब से देखें ठीक ठाक नंबर देखने को मिले हैं। कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है, करीब करीब देख सकते हैं दोस्तों छः परसेंट के आसपास कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है, नौ सौ सत्ताईस करोड़ के आसपास। कंपनी के मार्जिन काफ़ी शानदार तरीके से ग्रो हुए हैं, तो अच्छे नंबर टाटा पावर के देखने को मिल रहे हैं। इनके अलावा डीसीएम श्रीराम सवा तीन परसेंट तक की इस स्टॉक में आज तेज़ी रही। इसके नतीजे काफ़ी शानदार आए हैं। नेट प्रॉफिट फोर नाइन्टी फाइव परसेंट इंक्रीज हुआ है सिक्सटी थ्री करोड़ के आसपास। कंपनी ने नए दो नए प्रोजेक्ट को भी दोस्तों ओके कर दिया, मंजूरी दे दी है। काफ़ी उम्दा प्रदर्शन इस कंपनी ने किया। हर पैरामीटर के हिसाब से डीसीएम श्रीराम के आज के दिन नतीजे देखने को मिले हैं। WIPRO के ऊपर नज़र रखनी है, आज इसमें करीब पौना परसेंट तक की तेज़ी देखने को मिली। WIPRO में एक खबर आई है कि WIPRO ने पार्टनरशिप की है दोस्तों किसके साथ, माइक्रोसॉफ्ट के साथ में और सैप के साथ में। ये दोस्तों जीरो कॉस्ट माइग्रेशन को दोस्तों को लेकर काम करने वाले हैं, जिस वजह से WIPRO का स्टॉक भी कल के दिन बाजार के रडार पर रहने वाला है। आईआरबी इंफ्रा की बात करेंगे, साढ़े तीन परसेंट के आसपास की इसमें आज के दिन तेजी रही। इसके नतीजे आए, नंबर अगर देखें कोई खास तो रिपोर्ट नहीं किए, चार परसेंट कंपनी का केवल प्रॉफिट इंक्रीज इंक्रीज हुआ है हंड्रेड करोड़ के आसपास। तो मार्केट कल के दिन इसके शेयरों को एक तरीके से दोस्तों कह सकते हैं कि चैलेंज के रूप में ले सकता है, जिस वजह से कल ये कंपनी भी फोकस में रहेगी। इसके ऊपर आप चाहें तो नज़र रख सकते हैं। कंपनी का रेवेन्यू नौ परसेंट तक घटकर भी आया है। तो ओवरऑल आईआरबी इंफ्रा के नतीजे उस हिसाब के तो देखने को नहीं मिले हैं। ऑटोमेटिव एक्सल्स ढाई परसेंट की तेज़ी के साथ स्टॉक आज के दिन क्लोज हुआ। इसके भी नतीजे प्रॉफिट घटकर आए, करीब बीस परसेंट का कट है प्रॉफिट के अंदर। तो इस कंपनी के ऊपर भी चाहें तो आप कल नज़र रख सकते हैं। ADANI POWER आज ऑलमोस्ट फ्लैट रहा है, स्टॉक लाल निशान में बंद हुआ है। इसमें हमें न्यूज़ देखने को मिल रही है जो आज के दिन कंफर्म हुई है। अडानी की दो कंपनियां जिन्होंने साइन किया दोस्तों पार्टनरशिप। आपको पता है दोस्तों बीच में ये खबर हमें देखने को मिली थी कि महाराष्ट्र स्टेट इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन के साथ में इन्होंने करार किया है। ये जो हमें दोस्तों पैंसठ सौ मेगावाट का देखने को मिल रहा था, आज ये एग्रीमेंट पर साइन हो चुका है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट खबर देखने को मिले। खासतौर पर ADANI POWER और अडानी ग्रीन के ऊपर आपको कल के दिन नज़र रखनी है। इनके अलावा CDSL के नतीजे काफ़ी शानदार रहे थे। हालांकि बाजार में दो तीन दिन उतार चढ़ाव था तो स्टॉक में कोई खास रिएक्शन नहीं आया, लेकिन आज चार परसेंट तक की इसमें तेज़ी देखने को मिली। लगातार डीमैट अकाउंट की संख्या इंक्रीज हो रही है तो CDSL को लॉन्ग टर्म में काफ़ी बेनिफिट हो ही जाएगा। तो ये कंपनी अभी और भी ज़्यादा ग्रोथ दिखा सकती है। बीएसई में भी आज सवा परसेंट तक की तेज़ी देखने को मिली। नवंबर के फर्स्ट वीक में इसके भी रिजल्ट आएंगे। ये कंपनी भी काफ़ी ज़्यादा फोकस में रहेगी, इसके भी नतीजे बेहतर आने के का अनुमान है। इस वजह से ये स्टॉक भी अब काफ़ी ज़्यादा फोकस में रहने वाला है। सुजलॉन की बात करेंगे, नतीजे काफ़ी शानदार थे, लेकिन उसके बाद भी स्टॉक में करेक्शन आ रहा है। रीजन क्या है, कुछ ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट आई है, इसके टारगेट दोस्तों पचास रुपये तक का कह दिया है और सेल की रेटिंग दी वेंचुरा की तरफ से ये रिपोर्ट देखने को मिली। कहा जा रहा है कि इसका स्टॉक पचास रुपये तक भी आ सकता है। तो चाहें तो आप इस न्यूज़ को डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। इस वजह से सुजलॉन का स्टॉक फिलहाल हमें बाजार के फोकस में देखने को मिल रहा है, इसके शेयरों पर दबाव देखने को मिल रहा है।
इनके अलावा वारी रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी, इसके ऊपर आपको नज़र रखनी, पाँच परसेंट का इसमें अपर सर्किट देखने को मिला। कंपनी ने फाइनली डिटेल जारी कर दी है, शायद चार नवंबर को इसके क्वार्टर टू के नतीजे आने वाले हैं, इस वजह से ये कंपनी अब फोकस में रहेगी। प्रीमियर एनर्जी के आठ नवंबर को नतीजे आएंगे, इसमें भी आज पाँच परसेंट तक की तेज़ी देखने को मिली। खासतौर पर ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी में काम करने वाली, सोलर एनर्जी में काम करने वाली कंपनियों के शेयर में आज अच्छा मोमेंटम देखने को मिला। IREDA में भी तीन सवा तीन परसेंट तक की तेज़ी देखने को मिली। सरकारी कंपनियों में निचले लेवल से अच्छी रिकवरी आ रही है। RVNL भी देख सकते हैं छः साढ़े छः परसेंट भागा। IRFC में भी आठ साढ़े आठ परसेंट की तेज़ी रही। रेलटेल भी करीब पौने तीन परसेंट की तेज़ी आज के दिन दिखाया है। सेनको गोल्ड में कल तो काफ़ी डिप आया था, स्टॉक दस बारह परसेंट टूटा था, हालांकि बाद में रिकवरी रही। आज के दिन भी छः सवा छः छः परसेंट तक की इसमें आज के दिन अच्छी तेज़ी रही है। सेनको गोल्ड ने स्प्लिट भी दिया दोस्तों, आपको पता है, और आगे चल के ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ भी दिखाने वाली है। एएसएम से ये स्टॉक बाहर निकल चुका है, तो रिजल्ट की डेट अभी नहीं आई है, रिजल्ट तक एटलीस्ट आप लोग इसके ऊपर नज़र बनाए रख सकते हैं। इनके अलावा दोस्तों एक कंपनी HAPPIEST MINDS टेक्नोलॉजी, इसको लेकर काफ़ी लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि ये स्टॉक क्यों नहीं चल रहा है, क्यों तेज़ी नहीं आ रही, रिजल्ट कब आएंगे। तो दोस्तों इसको लेकर एक डिटेल वीडियो आ जाएगा, जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे दोस्तों उतना ही डिटेल में ये वीडियो बनने वाला है। तो इसको लेकर आप लोग कमेंट करें अगर आप चाहते हैं HAPPIEST MINDS टेक्नोलॉजी को लेकर एक डिटेल वीडियो आए। अब बात करेंगे एएसएम के शॉर्ट टर्म के सर्कुलर के बारे में। तेरह कंपनी इसमें आज के दिन ऐड की गई, जिनमें नाम पढ़ सकते हैं Ashapura Minchem, Baba arts, care rating, Deepak fertiliser, dynamic cables, Martin work, वहीं Sangar decor, Sodhani academy fintech, Sirma S G S technology, Thinkiz thinking picture, Timex group, trans India house Impex, Transglobe food का नाम है। इनके अलावा आठ कंपनी आज बाहर भी निकली, जिनमें Senses tech, gangs security, G F L limited, K and R rail engineering, Kalyani investment, Span divergent, Swarnim trade Udyog और वर्धमान होल्डिंग का नाम है। लॉन्ग टर्म के एएसएम में आज के दिन दो कंपनी ऐड की गई, जिनके नाम है सेंसिस टेक और स्पेन डाइवर्जेंट, तो इनके ऊपर भी कल आप नज़र रख सकते हैं। इनके अलावा आज के दिन ग्यारह कंपनियों के सर्किट बदले गए, जिनमें टाइमेक्स ग्रुप, बाबा आर्ट और शंकर लाल रामपाल डाई कैम, इनके सर्किट बीस से घटाकर दस परसेंट हुए हैं। वहीं Chowgule steamships, Osam enterprise, Revathi equipment, NRB industrial bearing, इनके सर्किट पाँच परसेंट, बाकी कंपनियों के सर्किट अब दो परसेंट हुए हैं। तो सारे बदलाव कल से ही होंगे, तो इनके शेयरों के ऊपर भी आप चाहें तो नज़र रख सकते हैं। वहीं दोस्तों कल ट्रेडिंग के बाद में फ्राइडे को मार्केट बंद रहेगा दिवाली के उपलक्ष्य में, लेकिन कल दिवाली मनाई जा रही है, तो उसके लिए आप सभी को हैप्पी दिवाली। साथ ही एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट, मुहूर्त ट्रेडिंग होगी। मुहूर्त ट्रेडिंग में कौन से स्टॉक फोकस में रहेंगे, इसको लेकर मैं ऑलरेडी दो दिन पहले एक डिटेल वीडियो बना चुका हूं, तो उनके ऊपर आप चाहें तो कौन से शेयर हैं उस वीडियो को देख सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय।